नमस्ते दोस्तों, मैं प्रफुल्ल आपका फिर से स्वागत करता हूँ PRAFUL ANIMAL CARE YouTube channel में। दोस्तों आज मैं आपको दो इंजेक्शन के बारे में देखा बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम है belamyl और c.p.m. इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले मेरे पास में है जायडस कंपनी का belamyl injection. इसमें सॉल्ट है B complex liver extract with vitamin B twelve. ये दोस्तों जैसे पशु में हर तरह की बीमारी जिसमें पशु खाना पीना नहीं कर रहा है, जुगाली नहीं कर रहा है, इस, इसके लिए हम ये मेडिसिन यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे एक कैटल हो गया, भैंस हो गया और उसके साथ ही भेड़ बकरियों में भी इसका उपयोग होता है। belamyl injection एक सदाबहार इंजेक्शन है। ये हर तरह की, की बीमारियों में काम में लिया जा सकता है। इस, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये belamyl injection हर वेटरनरी के पास में होता ही होता है। इसके बाद में हम c.p.m के बारे में देखेंगे। ये c.p.m इंजेक्शन है, ये भी ग-, गाय, भैंस, कैटल, बकरियों में जैसे हर समय जो भी हम इंजेक्श-, इंजेक्शन लगाते हैं, इसके सपोर्टिव में ये इंजेक्शन लगाना ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों ये एलर्जी को रोकता है और जैसे दूसरे इंजेक्शन की साइड इफेक्ट को भी आसानी से बचाता है। इसलिए दोस्तों ये c.p.m इंजेक्शन, इसे Avil भी कहते हैं, ये इंजेक्शन भी लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है। ठीक है दोस्तों, ये इंजेक्शन, आ, मैनकाइंड कंपनी का है और दोस्तों इंजेक्शन का नाम है गोलेरिस, गोलेरिस c.p.m. ठीक है दोस्तों, इसे ज़्यादातर c.p.m और Avil भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये इंजेक्शन आप जैसे ब-, अ, गाय, भैंस, बकरियों में बुखार हो, ड-, डायरिया हो या फिर मस्टाइटिस हो या थैलेरिसिस हो, बेबियोसिस हो, जो भी बीमारी हो, इनमें हम हमेशा यूज़ करते ही है। ठीक है दोस्तों, डायरिया में भी इसका उपयोग होता है। ठीक है दोस्तों, इसका, इसका, अ, कैटल में और बफेलो में टेन एम एल यूज़ होता है और belamyl जो इंजेक्शन है इसका भी बे-, अ, टेन एम एल होता है। ठीक है दोस्तों, ये इंट्रामस्कुलर दोनों ही रूट में लगाया जाता है। यदि दोस्तों आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।